नमस्कार, खास बातचीत में आज हमारे साथ मौजूद है shivpuri कलेक्टर श्रीमती अनुग्रह पी। नमस्ते मैम, सबसे पहले तो मैं आपका फास्ट समाचार में बहुत बहुत स्वागत करना चाहूँगी। मैम, लगभग आज लॉकडाउन को एक महीना होने के लिए आ गया है, कैसे मॉनिटरिंग कर रही है shivpuri पुलिस और आप लोग कैसे इसको हैंडल कर रहे हैं सिचुएशन को?
पहला चीज़ ये है, हमारा डिस्ट्रिक्ट में मार्च ट्वेंटी सिक्स को पॉजिटिव केसेस लास्ट इसके पहले मिला है। सो, कल तक मतलब अप्रैल ट्वेंटी थर्ड तक डिस्ट्रिक्ट जो है ऑरेंज जोन में थे। सो, कल के बाद जो है अभी ग्रीन जोन में आए हैं। मगर अभी ये लंबा दौड़ है, इसमें हम रिलैक्स नहीं कर सकते हैं। सो, अभी भी लॉकडाउन को हमको सख्ती से पालन करना पड़ता है। सो, हमने अभी ये किए हैं, सारे नाका बंद है। सो, बाहर से जितने भी लेबर्स आ रहे हैं उनको हम स्क्रीनिंग नाका में भी कर रहे हैं। नाका में हमारा पुलिस और मेडिकल और रेवेन्यू का टीम खड़ी है। उसके अलावा जितने भी लोग बाहर से मजदूर आते हैं गांव में, उनका भी सूची रोज बनते हैं, उनका भी अगले दिन हम स्क्रीनिंग करते हैं और होम क्वारंटाइन हम उनको करते हैं। जैसे शहर में हमने एक सौ चौवालीस लागू किया है, जिसमें हमने ये अभी छूट दिए हैं सेवन टू फाइव, सुबह सात बजे से पाँच बजे तक पब्लिक बाहर आ सकती है। पर हम ये अनुरोध कर रहे हैं जो आवश्यक वस्तुएं हैं सिर्फ उसी के लिए बाहर आ जाए, अनावश्यक बाहर नहीं आए। और जब भी आप बाहर आते हैं अनिवार्यता आपको मास्क पहनना पड़ेगा।
मैम, देखा जा रहा है कि कुछ लोग जो है shivpuri में अननेसेसरी निकल रहे हैं, किन्हीं को तो काम है लेकिन but those who are going unnecessarily, जो बेवजह निकल रहे हैं और उन पर सख्ती से पुलिस क्या कार्रवाई कर रही है फिर?
आ, अभी हमने ये इंट्रोड्यूस किया है as per disaster management act और एपिडेमिक कंट्रोल एक्ट, हम उनको फाइन भी करना चालू किए हैं। सौ रुपए के फाइन निर्धारित किए गए हैं जो मा, बिना मास्क के आ रहे हैं, या मान लीजिए कोई दुकान में उन्होंने सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन नहीं कर रहे हैं, मतलब एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को कम से कम एक मीटर दूरी पर खड़ा होना चाहिए, अगर ये मेंटेन नहीं करा रहे हैं, या पब्लिक प्लेसेस में जो है स्पिटिंग करते हैं, जैसे टोबैको या जो भी प्रोडक्ट्स का यूज करके स्पिटिंग करते हैं, उनके ऊपर हम अभी सौ रुपये स्पॉट फाइन कर रहे हैं।
हम्म
और उसके अलावा ऑन the positive side अभी हम ये प्लान कर रहे हैं, जितने भी महिला स्वसहायता समूह है एन आर एल एम के द्वारा या नगर पालिका में एन यू एल एम के द्वारा, उन लोगों को दुकान खोल रहे हैं, सैनिटाइजर, सोप और मास्क जो है वहाँ भेज देंगे। सो उन लोगों का एक एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटी भी हो जाएगी और हमको जो अनिवार्य मास्क पहनना है वो नियम भी पालन हो जाएगी।
हाँ मैम, देखा जा रहा है कि जो है लॉकडाउन के दौरान कुछ लोगों के मन में ये सवाल है कि हम घर से बाहर निकले, हमारी दुकानें खुले या नहीं करें, कोई छोटे छोटे व्यवसायी हैं, उन लोगों को आप क्या एक मैसेज देना चाहेंगी? वो लोगों के मन में actually they are very confuse, उनके मन में बहुत कंफ्यूजन है, तो उसको लेके फिर आप क्या कहेंगी?
कि जैसे एसेंशियल कमोडिटीज है, मतलब आवश्यक वस्तुएं हैं, किराना दुकान है, दूध डेयरीज हैं, मेडिसिन्स हैं, ये तो खुला है, ये पहले से भी खुले थे। अभी जो नया संशोधन आया है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की जो आदेश अनुसार, उसमें हमने कुछ छूट दे रहे हैं जो इलेक्ट्रॉनिक्स रिपेयर वाला शॉप्स को, इलेक्ट्रिकल रिपेयर वाला शॉप्स को, जो सेल्फ एम्प्लॉयड है, मतलब बड़ा शोरूम्स नहीं खोलना है, कोई भी तरह का two wheeler four wheeler showroom नहीं खोलना है, मगर उनकी रिपेयरिंग जो दुकान है वो हम खोल सकते हैं।
अच्छा मैम, देखा गया कि अब shivpuri जो रेड जोन में था अब वो ग्रीन जोन में आ गया है, उसके लिए आप और shivpuri का पूरा प्रशासन बधाई के पात्र है। I would like to congratulate you कि आपने बहुत अच्छे से मॉनिटरिंग की। अपार्ट फ्रॉम प्रोफेशनल टर्म्स अगर हम बात करें पर्सनल लाइफ की, तो एज बीइंग अ लेडी, एक महिला होने के नाते घर भी मैनेज करना है, बच्चे भी मैनेज करने हैं, फिर आपको दूसरी आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी पूरी करनी है, कैसे आप मैनेज कर रही हैं इन दोनों चीज़ों को?
पहला चीज़ जो है, हम पूरा shivpuri पब्लिक और पुलिस प्रशासन और हमारा मेडिकल टीम है, इन सभी को जो है धन्यवाद और बधाई की पात्र है। इन्होंने मिलके जो है ये कोरोना से लड़ाई हम लड़ रहे हैं और इसमें पुलिस प्रशासन और एस पी साहब की जो है बहुत अच्छे भागीदारी है, उन्होंने अच्छे कंट्रोल किए हैं और अच्छे कोऑर्डिनेशन है हम दोनों के साथ भी, पुलिस और प्रशासन के साथ में। दूसरे जो पब्लिक और प्रोफेशनल और पर्सनल लाइफ की बात आते हैं, तो जब हम काम करते हैं उस समय काम को देख लें, जब घर जाते हैं फिर जो है बच्चों के साथ और उसके टाइम स्पेंड करना पड़ता है।
आपको टाइम ही नहीं मिल पा रहा होगा आपके बच्चों के साथ टाइम स्पेंड करने का, और क्योंकि ये जो इतनी बहुत क्रिटिकल कंडीशन है तो आप थोड़े बच्चों से भी एक आप,
नहीं, सही है, पहले हाँ हाँ सावधानी रखते हैं। हाँ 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 तो एक्चुअली पहले जैसे मान लीजिए पहले पाँच घंटा मिलता था स्पेंड करने के लिए, अभी तो मुश्किल है दो घंटा हम स्पेंड कर पा रहे हैं, टू टू फोर our.
और वो भी दूरियां रहती होंगी बच्चों के आप में,
जरूर, जब भी घर जाते हैं पहले हम सैनिटाइज खुद करा लेते हैं, फिर उसके बाद ही बच्चों के साथ खेलना चालू करना पड़ता है, क्योंकि एकदम जो है मतलब फिर इन्फेक्शन की इन्फेक्शन की ज़्यादा चांसेस बढ़ जाती है।
आपके मन में डर। मैम, fast samachar के माध्यम से लोग आपको, shivpuri की जनता आपको सुन रही है, लोगों से आप क्या अपील करना चाहेंगी, क्या एक मैसेज उनको देना चाहेंगी?
आ, मैं जैसे पहले भी बता रहे थे, ये लंबा दौड़ है, इसके मतलब ये अभी जैसे मई थर्ड के लॉकडाउन के बाद पूरा कोरोना समाप्त नहीं होने वाले हैं। आप रोज देख रहे हैं इसकी केसेस लगातार बढ़ते जा रही है, इसीलिए आपको और आपके परिवार अगर सुरक्षित होना चाहिए, आपकी कुछ स्टेप्स आपको फॉलो करना पड़ता है। जैसे शासन के निर्देश अनुसार आपकी जो है आवश्यक वस्तु के लिए घर से बाहर निकलना पड़ेगी और जब भी निकलते हैं आपको मास्क पहनना पड़ेगा और जब भी घर वापस जाते हैं पूरा सैनिटाइज होने के बाद ही जो है घर वालों से आपको संपर्क करना चाहिए। और जब भी आ, फ्यू स्टेप्स हैं आपको मेंटेन करना है, तभी आपकी घर और आपकी स्वयं और आपके परिवार की जो है सुरक्षा जो है हो सकती है।
तो फास्ट समाचार पे हमारे साथ खास बातचीत में shivpuri कलेक्टर अनुग्रह पी ने एक संदेश देते हुए लोगों से अपील की है कि अति आवश्यक होने पर ही घर से बाहर निकले। खास बातचीत में ऐसे ही आपसे आगे मुलाकात होगी, आप बने रहिए फास्ट समाचार के साथ।